देवोठनी एकादशी वरत की प्रथम कथा एक राजा के राज्य में सभी लोग एकादशी का वरत रखते थे। प्रजा तथा नौकर चाकरों से लेकर पशुओं तक को एकादशी के दिन अन्न नहीं दिया जाता था। एक दिन किसी दूसरे राज्य का एक व्यक्ति राजा के पास आकर बोला महाराज। क्रिपा करके मुझे नौकरी पर रख लें। तब राजा ने उसके सामने एक शर्त रखी की ठीक है, रख लेते हैं। किन्तु रोज तो तुम्हें खाने को सब कुछ मिलेगा, पर एकादशी को अन्न नहीं मिलेगा। उस व्यक्ति ने उस समय हा कर ली। पर एकादशी के दिन जब उसे फलाहार का सामान दिया गया, तो वह राजा के सामने जाकर गिड़गिडाने लगा, महाराज। इस से मेरा पेट नहीं भरेगा, मैं धूखा ही मर जाऊंगा। मुझे अन्न दे दो। राजा ने उसे शर्थ की बात याद दिलाई, पर वह अन्न छोड़ने को राजी नहीं हुआ, तब राजा ने उसे आटादाल चावल आदी दिये। वह नित्य की तरह नदी पर। भोजन बन गया, तो वह भगवान को बुलाने लगा, आओ भगवान। भोजन तयार है। उसके बुलाने पर पीतामबर धारण किये भगवान चतुर भुज रूप मिया पहुँचे तथा प्रेम से उसके साथ भोजन करने लगे। भोजनादी करके भगवान अंतरधान हो तथा वह अपने काम पर चला गया। 15 दिन बाद अगली, एकादशी को वह राजा से कहने लगा कि महाराज मुझे दुगुना सामान दीजिये। उस दिन तो मैं भूखा ही रह गया। राजा ने कारण पूछा तो उसने बताया कि हमारे साथ भगवान भी खाते हैं। इसलि हम दोनों के लिए ये सामान पूरा। नहीं होता। यह सुनकर राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। वह बोला मैं नहीं मान सकता कि भगवान तुम्हारे साथ खाते हैं। मैं तो इतना वरत रखता हूं, पूजा करता हूं, पर भगवान ने मुझे कभी दर्शन नहीं दि राजा एक पेड के पीछे छिपकर बैठ गया। उस व्यक्ति ने भोजन बनाया तथा भगवान को शाम तक पुकारता रहा, परंतु भगवान ना आए। अंत में उसने कहा हे भगवान। यदि आप नहीं आए तो मैं नदी में कूद कर प्रान त्याग दूंगा। लेकिन भगवान नहीं आए तब वह प्रान त्यागने के उद्देश से नदी की तरफ बढ़ा। प्रान त्यागने का उसका द्रिढ इरादा जान शीधर ही भगवान ने प्रकट होकर उसे रोप। लिया और साथ बैठ कर भोजन करने लगे। खापी कर वे उसे अपने विमान में बिठा कर अपने धाम ले गए। यह देख राजा ने सोचा की व्रतुपवास से तब तक कोई फाइदा नहीं होता, जब तक मन शुद्ध न हो। इससे राजा को ज्यान मिला। भी मन से व्रतुपवास करने लगा और अंत में स्वर्ग को प्राप्थ हुआ।